नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जनसत्ता समाचार पत्र से sampadkiya dictation लिखने के लिए तैयार हो जाइए फाइव सेकंड्स में। उमेश पाल हत्याकांड में जिस तरह उत्तर प्रदेश पुलिस ने सक्रियता दिखाई है, निस्संदेह उससे अपराधियों पर मानसिक दबाव बना है। फरवरी में उमेश पाल की दिन दहाड़े घेर कर हत्या कर दी गई थी। वे अपने बहनोई और विधायक राजू पाल की हत्या के एकमात्र प्रत्यक्षदर्शी थे। राजू पाल की हत्या में माफिया अतीक अहमद का हाथ बताया गया था। फिर उमेश पाल की हत्या में भी अतीक के ही लोग देखे गए थे। उनमें खुद अतीक अहमद का बेटा भी शामिल था। इस हत्याकांड में शामिल दो बदमाश पहले ही मुठभेड़ में मारे जा चुके थे। अब अतीक अहमद का बेटा और उसका एक साथी बदमाश भी मुठभेड़ में मार गिराए गए हैं। दोनों पर पाँच पाँच लाख रुपए का इनाम घोषित था। उमेश पाल की हत्या के बाद ये दोनों विभिन्न शहरों में छिपते फिर रहे थे। इसी क्रम में वे दिल्ली भी पहुँचे थे। दिल्ली पुलिस ने इन्हें पनाह देने वाले कुछ हथियार तस्करों को पकड़ा और उत्तर प्रदेश के विशेष पुलिस दल को सौंप दिया था। उनसे पूछताछ के आधार पर ही उत्तर प्रदेश पुलिस इन दोनों बदमाशों तक पहुँची थी। स्वाभाविक ही उमेश पाल हत्याकांड से जुड़े बदमाशों के इस तरह मुठभेड़ों में मारे जाने से उत्तर प्रदेश में सक्रिय दूसरे संगठित अपराधियों को कड़ा सबक मिला है। पुलिस अगर अपराधियों पर शिकंजा कसने में संजीदगी दिखाए तो सचमुच अपराध मुक्त समाज बनाया जा सकता है। मगर हकीकत यह है कि हर सरकार अपराध मुक्त समाज बनाने का दम तो भरती है, मगर हर बार कुछ नए किस्म के अपराधी भी पनपते देखे जाते हैं।
अतीक अहमद का इतिहास किसी से छिपा नहीं है। पिछले दिनों उसके अलग अलग ठिकानों पर पड़े छापों से जो नकदी और बेनामी संपत्ति के कागजात जब्त हुए, उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उसने अपने बाहुबल से किस तरह कानून व्यवस्था को पंगु बना रखा था। फ़िलहाल वह जेल में है और उसके खिलाफ अदालत में सुनवाई चल रही है, मगर इससे पहले वह किस तरह न सिर्फ़ बेखौफ आपराधिक गतिविधियों को अंजाम दे रहा था, बल्कि कानून व्यवस्था पर भी दबाव बनाए हुए था। अतीक अहमद के गुनाहों और उसकी दबंगई से पुलिस भी अनजान नहीं थी, मगर वह बेखौफ विचरता रहा। तो इसलिए कि उसे राजनीतिक संरक्षण मिला हुआ था। वह खुद भी राजनीति में प्रवेश कर चुका था। अतीक अकेला ऐसा माफिया नहीं है। ऐसे अनेक बाहुबली हैं जो राजनीतिक संरक्षण में संगठित अपराध करते रहे हैं। अच्छी बात है कि योगी आदित्यनाथ सरकार ने उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त बनाने के अपने संकल्प पर अडिग रहते हुए राजनीतिक संरक्षण में अपराध कर रहे बाहुबलियों पर शिकंजा कसना शुरू किया और उसी के फलस्वरूप उमेश पाल हत्याकांड में शामिल बदमाशों के मारे जाने की यह ताज़ा घटना हुई। मगर यह सवाल फिर भी बना हुआ है कि आखिर राजनीतिक दल ऐसे अपराधियों से दूरी बनाना कब शुरू करेंगे, जब तक राजनीतिक दलों में आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों की पैठ नहीं रुकेगी, ऐसे बदमाश पनपते ही रहेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि विपक्षी खेमे के बदमाशों को लेकर चौकसी बरती जाए और अपने करीबियों को लेकर चुप्पी। यह अकारण नहीं है कि हर विधानसभा और लोकसभा चुनाव के बाद सदन में पहुँचने वाले प्रतिनिधियों में आपराधिक पृष्ठभूमि के सदस्यों की संख्या कुछ बढ़ी हुई ही दर्ज होती है।
जब तक राजनीतिक संरक्षण मिलता रहेगा, न तो इस तरह की राजनीतिक हत्याओं का सिलसिला रुकेगा और न पूरी तरह अपराधियों पर लगाम लगाना संभव हो सकेगा। उम्मीद करता हूँ dictation आपने बहुत अच्छा लिखा हो। कुछ वर्ड्स हो सकता है आपके छूटे हों या जैसे outlines बिगड़ी होंगी, मोस्टली जो नाम बोलेंगे उनकी, ठीक, तो उनको बनाने की कोशिश करें। एग्जाम में आएंगे तो आप बना लेंगे और पढ़ भी लेंगे, ये मुझे यकीन है। इसके अलावा जो वर्ड्स हैं यदि उनमें आपको कोई दिक्कत है नाम को छोड़ करके, तो उनकी प्रैक्टिस खूब करने की ज़रूरत है, ठीक। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यदि आपने अभी तक नहीं किया है, ठीक। That's all, thank you.